नमस्कार दोस्तों, tricky guru amit gupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं कथन और तर्क के कुछ ऐसे प्रश्न जो कि यूपी पुलिस और यूपीएसआई दोनों परीक्षाओं के लिए स्पेशली उपयोगी हैं। इसके साथ साथ RPF SI, RPF constable, SSC GD हर परीक्षा के लिए समान रूप से उपयोगी है। लेकिन इसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं वो यूपीएसआई की पूर्व परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों को आज के इस वीडियो में लिया गया है और हम लोग देखेंगे क्यों कथन और तर्क के प्रश्न सामान्यतः छात्रों के गलत होते हैं। अगर आपने 10 प्रश्न सॉल्व किया है, अगर आपके 7 प्रश्न भी सही हो जाए 10 में, तो समझिए आप बहुत ठीक दिशा में जा रहे हैं। गलत तो तब होता है जब 10 में से आपके 8 प्रश्न गलत हो जाते हैं, 7 प्रश्न गलत हो जाते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे आप ज्यादा से ज्यादा प्रश्नों को सही कर सकते हैं। तो देखिए, कथन और तर्क वाले प्रश्न में समानता देखा गया है कि एक कथन होता है और सामान्यतः दो तर्क होते हैं। कभी-कभी 3 या 4 तर्क भी हो सकते हैं, लेकिन सामान्यतः दो तर्क और एक कथन होता है। और जो कथन होता है वो प्रश्नवाचक हो, कथन प्रश्नवाचक होता है, प्रश्न के रूप में होता है सामान्यतः। कभी-कभी एनटीपीसी में देखा गया कि प्रश्नवाचक नहीं भी रहता है, लेकिन सामान्यतः 95% केस में कथन प्रश्नवाचक होता है। जैसे कि क्या पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए, ऐसा प्रश्न पूछेगा। उसके बाद दो तर्क दिए गए रहेंगे कि हाँ, पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए क्योंकि इससे पर्यावरण को नुकसान होता है, या नहीं, पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध नहीं लगाना चाहिए क्योंकि इससे जो लकड़ी उद्योग है वो प्रभावित होगा। ऐसा कुछ तर्क हाँ में या ना में लिखा होता है, सामान्यतः दो। तो उन दोनों तर्कों में से कौन सा तर्क मजबूत है, प्रबल है, प्रभावी है, यही बताना होता है। यानी कौन सा तर्क मजबूत है तो, और बाकी सारे तर्क यानी कि कमजोर होते हैं। यानी कि तर्क दो प्रकार के होते हैं, कमजोर तर्क और प्रबल तर्क। तो जो तर्क मजबूत है उसके अलावा जित-, जितने तर्क हैं, यानी जो बचा हुआ तर्क है वो कमजोर मान लिया जाता है। कथन सामान्यतः सामाजिक मुद्दों पर, आर्थिक मुद्दों पर, राजनीतिक मुद्दों पर और शैक्षिक मुद्दों पर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इन सब चीजों की आपको जानकारी जब होगी तभी आप सही उत्तर दे पाएंगे। यानी करंट अफेयर से जुड़े होंगे, समाज में जो कुछ आपके आसपास घट रहा है उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। जब तक जानकारी नहीं होगी जीके की, करंट अफेयर की, तब तक आप सही उत्तर देंगे कैसे जब प्रश्न का मतलब ही आपको नहीं समझ में आएगा। तो बहुत कारण है, क्योंकि इसमें अगर यूपी कांस्टेबल की परीक्षा देने वाले छात्र अगर अपने आसपास के वातावरण में जो भी कुछ हो रहा है, समाज में जो कुछ हो रहा है उससे परिचित नहीं होंगे तो आंसर तो गलत होना ही है। और भी आंसर गलत होने के कई कारण है। एक तो यह भी है कि जब भी आप प्रश्न करते होंगे हल, तो आप लगाते होंगे कि पहला तर्क प्रबल है और दूसरा गलत है, तो आंसर निकलता है कि पहला गलत है और दूसरा सही है, इतना उल्टा निकलता है। आपके हिसाब से दोनों गलत है तो आंसर जब देखेंगे तो पता चलता है दोनों सही है। आपके हिसाब से दोनों सही है, आंसर देखेंगे तो पता चलता है दोनों गलत है।
यानी इतना इतना अंतर होता है उत्तर में और वास्तविक हल में। क्यों ऐसा उत्तर गलत होता है? क्योंकि इस आपकी अवधारणा नहीं बन पाती और ज्यादातर किताबों में उत्तर बस दे के छूट लिया जाता है, यानी उसकी भरपूर जितनी पर्याप्त व्याख्या की जानी चाहिए उतनी व्याख्या नहीं की जाती है कि तर्क गलत है तो क्यों गलत है, सही है तो क्यों सही, इसके बारे में कुछ लिखा ही नहीं जाता है। सामान्यतः आप किताबों में देखिएगा, बस पहला तर्क प्रबल, दूसरा तर्क कमजोर, ऐसे लिख के छोड़ दिया जाता है, बस हो गया। तो इस तरीके से अवधारणा हमारी विकसित नहीं हो पाती। तो कैसे हम सही उत्तर तक पहुंच सकते हैं, इसके लिए कुछ ट्रिक मैंने बनाए हैं, उन ट्रिक को आप देख लेंगे तो आपके प्रश्न सही होने की जो चांसेस हैं वो बढ़ जाएंगे। ये मैं नहीं कह रहा कि सारे प्रश्न सही हो जाएंगे, लेकिन चांसेस थोड़े से बढ़ जाएंगे। देखिए, कथन प्रबल और तर्क बताने की ट्रिक क्या कही जा सकती है। ये ट्रिक 100% आपका सहयोग नहीं करेंगे, 100% तो आपका दिमाग ही, आपका कॉमन सेंस ही मदद करेगा। अगर आपका कॉमन सेंस ठीक है तो आप सही उत्तर तक पहुंच जाएंगे, नहीं तो कोई ट्रिक आपका काम करने वाला नहीं है। लेकिन मैं ये मान के चलता हूं, अगर आप सीरियसली किसी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो आपका कॉमन सेंस ठीक ठाक होगा, नहीं भी होगा, प्रश्न गलत हो रहा है तो इसका मतलब ये मत समझिएगा कि आपका कॉमन सेंस खराब है। आपका कॉमन सेंस कैसे अच्छा बनेगा? कॉमन सेंस यानी सामान्य बुद्धि कैसे अच्छी बनेगी? प्रैक्टिस करने से। शुरू में पहली बार अगर आप ऐसे प्रश्नों को हल करें और गलती हो रही तो घबराइएगा नहीं कि मुझसे ये क्या हो रहा है, गलत सही सब सारे प्रश्न गलत ही होता जा रहा है, क्योंकि शुरुआत में सबके गलत होते हैं। धीरे धीरे जब आपकी अवधारणा विकसित होगी, सही गलत सही गलत करते करते 25 50 100 प्रश्न करते करते धीरे धीरे जब आपकी अवधारणा विकसित होगी तब आपके प्रश्न गलत होने कम हो जाएंगे, गलत होंगे कम हो जाएंगे और आप सही प्रश्न करने लगेंगे। तो कॉमन सेंस आपका सही होना चाहिए 100%। ये थोड़ा बहुत ट्रिक ये सब काम आते हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूं कि सारे ट्रिक 100% पत्थर की लकीर है, सामान्यतः ऐसा होता है। 100% जो किसी अगर बात को तर्क में कह रहा है कि हाँ यही एक उपाय है, यही एकमात्र उपाय, केवल यही उपाय, ऐसा कुछ कह रहा है, तब वो सामान्यतः वो तर्क गलत ही होता है। सही भी हो सकता है, याद रखिए, जैसे बोल देगा सूरज पूरब में निकलता है, सदैव पूरब में निकलता है, केवल पूरब से निकलता है, तो ये बात सही हो जाएगी। लेकिन सामान्यतः देखा गया कि केवल एकमात्र या 100% किसी बात को अगर कोई कह रहा है तो वो गलत ही होता है। कोई कह दे कि मेरे कोचिंग में आप एडमिशन लीजिए, 100% सफलता की गारंटी, 101% सफलता की गारंटी, यानी पक्का झूठ। तर्क कथन से बड़ा नहीं होना चाहिए, आपको पता ही नहीं चलेगा तर्क कथन से बड़ा है या नहीं है। यानी ये सब ट्रिक थोड़े बहुत आपकी मदद कर सकते हैं, पूरा पूरा आपका हाथ पकड़ के आपको सही उत्तर तक नहीं पहुंचा सकते हैं। कथन को सदैव सही माने, यानी कुछ लोग रहते हैं कथन को ही गलत सही बताने लगते हैं कि कथन ही ठीक नहीं है, तो कथन में गलत जानकारी भी दे तो भी कथन को सही मानिए और उसके हिसाब से तर्क देखिए कि सही है या नहीं है। सही भी नहीं है, गलत नहीं है, तर्क दमदार है कि नहीं है। हाँ वाला भी सही हो सकता है, ना वाला भी सही हो सकता है अगर तर्क दमदार हो।
तर्क से कथन का तार्किक कारण, याद रखिए कारण पता होना चाहिए, पता चलना चाहिए कि पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगाए तो कारण आप क्या दे रहे हैं, क्यों प्रतिबंध लगाए। अगर कारण नहीं बताएंगे यानी आपका तर्क दमदार नहीं है। परिणाम या तो बताइए या उसका तर्क से जो प्रश्न पूछा जा रहा है उसका तार्किक जवाब मिलना चाहिए। कुतर्क करेंगे आंसर गलत हो जाएगा। यानी ये रीजनिंग सिखा रहा है कि आपको कुतर्क नहीं करना है, जबान नहीं लड़ाना है, बल्कि तार्किक जवाब देना है किसी भी प्रश्न का। शोध, वैज्ञानिक तथ्य, शोध की अगर कोई बात करके कोई बात रखे सामने तर्क में तो ज्यादा उम्मीद होता है कि वो तर्क जो है वो प्रबल होगा, मजबूत होगा, प्रभावी होगा। वैज्ञानिक कोई तथ्य दे के अगर बात रखे तो ज्यादा उम्मीद है कि वो तर्क मजबूत होगा। हंड्रेड परसेंट नहीं मैं बोल रहा हूं, हमेशा सामान्यतः सही होगा। संतुलित कोई तर्क बोले कि जैसे बच्चों को क्या सजा दिया जाना चाहिए, तो हां उन्हें उनकी उम्र के हिसाब से संतुलित, उचित, हल्का सा दंड दिया जा सकता है। ऐसा नपे तुले बच बचा के शब्दों का अगर कोई इस्तेमाल कर रहा है किसी वाक्य में तो समझिएगा वो तर्क सही होने की तरफ जा रहा है, प्रबल होने की तरफ जा रहा है। ओवर स्मार्ट नहीं बनना है। कुछ लोग ओवर स्मार्ट होकर उत्तर देते हैं, कोई कोई बातें सौ परसेंट में एक परसेंट अपवाद होती है तो वो लोग अपवाद को भी सोचने लगते हैं, बहुत ज्यादा दूर तक सोच जाते हैं। तो इतना ज्यादा दूर तक सोचेंगे तो भी आपके प्रश्न के आंसर समय हमेशा गलत ही होंगे। तो बहुत ज्यादा नहीं सोचना है, अब बहुत कम भी सोचेंगे तब तो गलत होना ही है। तो ओवर स्मार्ट भी नहीं बनना है, मध्यम माइंडसेट से उत्तर देना है, एग्जामिनर के माइंडसेट से उत्तर देना है। और वो माइंडसेट कैसे बनेगा, तो वो माइंडसेट ऐसे बनेगा कि जब ज्यादा से ज्यादा जिस भी आप परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उसके विगत परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों को और उत्तरों को जब देखेंगे आयोग के हल के साथ, तब आपका माइंडसेट तैयार हो जाएगा, एग्जामिनर के माइंडसेट से मैच कर जाएगा। कथन के प्रश्न का उत्तर दे, न कि उसके आसपास की बात कर। कथन में जो प्रश्न पूछा गया है, राम का नाम, राम के पिता का नाम, तो उसमें लक्ष्मण, शत्रुघ्न, भरत, सीता की कहानी नहीं सुनाना है। यानी कथन में जो प्रश्न पूछा गया वही उत्तर में होना चाहिए, तर्क में होना चाहिए। उसके आसपास की दूर दूर की बात करेगा, इधर उधर की बात करेगा, तो ये तर्क पूछा ही नहीं गया है। तो कथन से संबंधित तर्क है तब सही होगा, नहीं तो ऐसे ही गलत होगा। और सबसे बड़ा ट्रिक तो यही है, सारा ट्रिक भूल जाइए, सिर्फ ये ट्रिक याद रखिए, भरपूर प्रैक्टिस। भरपूर प्रैक्टिस कैसे? ऐसे ही नहीं छुछे छुछे बस प्रैक्टिस करते जाइए, भरपूर व्याख्या भी, ऐसी किताब पकड़िए, ऐसा यूट्यूब चैनल पकड़िए जहां पर तर्क क्यों सही हो रहा है उसका भरपूर कारण बताया जाए। उस पुस्तक को पकड़िए जिसमें भरपूर व्याख्या दिया गया। व्याख्या के नाम पे बस प्रबल है कमजोर है ऐसा ना लिखा रहे, बल्कि क्यों प्रबल है क्यों कमजोर है ऐसा लिखा रहे। ऐसे बुक से अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तभी आपका माइंडसेट तैयार होगा, आपकी कॉमन सेंस का विकास होगा और आप सही उत्तर तक पहुंचने लगेंगे। तो यहां पे ये पहला प्रश्न है जो यूपीएसआई की परीक्षा में आया हुआ है। तो देखिए प्रश्न को ध्यान से पढ़िए। कथन में दिए गए एक एक शब्द महत्वपूर्ण होता है, एक एक शब्द से उत्तर में परिवर्तन होता है। वो शब्द रहेगा तो दूसरा उत्तर, नहीं रहेगा तो दूसरा उत्तर हो सकता है। तो एक एक शब्द को ध्यान से, लेकिन परीक्षा में समय कम है इसलिए ध्यान से और तेजी से पढ़ना है। उसके बाद तर्क को पढ़ना है और तर्क में जो कठिन बातें रहे उसको सामान्यीकृत कर दीजिए, साधारण भाषा में कुछ शब्दों में पिरो दीजिए और उसके बाद तर्क पर ध्यान दीजिए। क्या सरकार को सभी, सभी यानी सभी की बात हो रही है यहां पे, याद रखिएगा, क्या सरकार को, पहले खुद से उत्तर दे दिया करिए, वीडियो को रोक दिया करिए, उसके बाद देखा करिए, तब आपको ज्यादा आनंद आएगा। क्या सरकार को सभी सार्वजनिक स्थलों और कार्यस्थलों पर सीसीटीवी लगाना अनिवार्य कर देना चाहिए? मोटा मोटी कह रहा है कि क्या सार्वजनिक स्थल पर सीसीटीवी लगा देना चाहिए, सरकार को लगाना अनिवार्य कर देना चाहिए। तो यहां पे कह रहा हां, हां कहने का मतलब यह हुआ कि ऊपर वाली बात पूरी हां में आ गई, यानी कि हां सरकार को सभी सार्वजनिक स्थलों पर सीसीटीवी अनिवार्य कर देना चाहिए। पूरा बात केवल हां कह देने से आ गया। तर्क क्या दिया जा रहा है, याद रखिए, अगर कथ-, तर्क में कथन की बात को बस रिपीट कर दे कि हाँ सीसीटीवी अनिवार्य कर देना चाहिए, तो किसी बात को अगर रिपीट किया जा रहा है तर्क में तो वो प्रबल नहीं होता है। कोई उदाहरण देके अगर इसमें कुछ लिख दे कि अमेरिका में ऐसा होता है, गांधी जी ने ऐसा कहा था, पीटी उषा ऐसा करती हैं, किसी महापुरुष का अच्छी बात का भी उदाहरण देकर अगर कोई बात कही जाए तो सामान्यतः ऐसी बातें गलत होती है, क्योंकि इसमें तर्क क्या है, आपने गांधी जी के बातों का सहारा लिया है, आप अपने तर्क से उसको सिद्ध नहीं किए हैं तो उसे तर्क नहीं माना जाएगा। जैसे क्या आपको अहिंसा में विश्वास रखना चाहिए? हाँ रखना चाहिए, क्योंकि आज गांधी जी अहिंसा में विश्वास रखते थे, तो तर्क प्रबल नहीं है। क्या आपको नंगे पैर दौड़ना चाहिए कि जूता पहन के? तो जूता पहन के नहीं, नंगे पैर दौड़ना चाहिए, क्योंकि मिल्खा सिंह नंगे पैर दौड़ते थे। तो किसी की देखा देखी वाली तर्क एकदम कमजोर होगा, प्रभावी नहीं होगा। एक ट्रिक की तरह इसे याद रखिएगा, क्योंकि विस्तार से वीडियो ये नहीं है इसलिए मैंने एक एक ट्रिक नहीं बताया है, साठ में है। तो हाँ, इससे सार्वजनिक सुरक्षा के स्तर में वृद्धि होगी, तो बिल्कुल सही, सामान्य सी बात समझ में आ गया, सार्वजनिक सुरक्षा में वृद्धि होगी क्योंकि इसीलिए कहा जा रहा है। दूसरा कह रहा है कि नहीं, याद रखिए हाँ और ना से तर्क के सेहत पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। हाँ या ना के बाद कौन सा तर्क दिया गया यह महत्वपूर्ण है। दोनों एक साथ सही हो सकता है कि हाँ भी सही हो ना भी सही हो, लेकिन दोनों का तर्क अच्छा होना चाहिए। तर्क दमदार है कि नहीं है यह बताना होता है। निजता लोगों का अधिकार है, सीसीटीवी लगाना उसमें दखल अंदाजी यानी कि निजता में दखल हो जाएगा, ये कह रहा है, इसलिए नहीं लगाना चाहिए सीसीटीवी।
तो ये तर्क प्रबल नहीं है। क्यों? क्योंकि सार्वजनिक स्थलों पे कह रहा है, सार्वजनिक कार्यस्थलों पे कह रहा है, ना कि आपके घर में, आपके बेडरूम में, आपके स्नान घर में लगाने की बात सरकार नहीं कह रहा है। सार्वजनिक स्थलों पे, चट्टी चौराहों पे, दुकानों के आसपास में लगाने की ये बात हो रही है, जहां पे आपकी निजता से कोई मतलब खास तौर से नहीं है। वैसे भी दुकानों में सीसीटीवी कैमरे लगे होते हैं। या ये भी कह सकते हैं कि आपकी निजता को लेकर क्या किया, आपकी निजता आप बचाने के चक्कर में आपका सामान कोई चोर लूट के भाग जाए, आप किसी को पता ही ना चल पाए, तो आपकी निजता आपके ऊपर भारी पड़ जाएगी। तो कुल मिला के ये तर्क प्रबल नहीं माना जा सकता, दमदार नहीं माना जा सकता, इसलिए कहेंगे केवल तर्क एक मजबूत है। नीचे विकल्प भी दिया गया रहता है, लेकिन मैंने छोटा हो जाएगा मैटर, इसलिए मैंने अलग से दिया। देखिए इसमें विकल्प बी सही है, जिसमें लिखा है केवल तर्क एक मजबूत है। भारत में इंजीनियरिंग कॉलेजों में कैंपस भर्ती प्रणाली जारी रखनी चाहिए, यानी कि क्या जारी रखनी चाहिए? जानते ही हैं इंजीनियरिंग कॉलेज में, मेडिकल कॉलेज में, किसी भी कॉलेज में कैंपस भर्ती होती है, खासतौर से इंजीनियरिंग कॉलेजों में, तो क्या उसको जारी रखना चाहिए? तो तर्क कर रहा है हाँ, हाँ का मतलब ही हो गया कि यानी जारी रखना चाहिए कैंपस भर्ती। कारण, यह छात्रों और कंपनियों दोनों को अवसर देती है, यानी छात्रों को अवसर मिलता है कि उनको नौकरी मिल जाएगी और कंपनी को अवसर मिलता है कि उनको एम्प्लॉय मिल जाएंगे, अच्छे काम करने वाले लोग मिल जाएंगे। दोनों के एक दूसरे को समझने का अवसर मिलता है, दोनों की आवश्यकताएं पूरी हो जाती हैं। बिल्कुल सही, दमदार तर्क है, बात सही है। दूसरा कारण नहीं, नहीं का मतलब हो गया कि इंजीनियरिंग कॉलेजों में कैंपस भर्ती प्रणाली जारी नहीं रखना चाहिए। तो पहला तो सुनते ही सुने सुनते गलत लग रहा है कि क्यों मना कर रहा है भाई, देखा जाए कारण में अगर दम हो तो सही भी हो जाएगा। कह रहा केवल प्रमुख संस्थानों में पढ़ने वाले विद्यार्थी लाभ पाते हैं। ये यानी इसका कहने का मतलब है जो बड़े बड़े इंजीनियरिंग कॉलेज है, नामी गिरामी है, जिसमें अच्छी पढ़ाई होती है, जिसमें तेज तरार छात्रों का एडमिशन होता है, केवल वही लाभ पाते हैं, इसलिए इसको बंद कर देना चाहिए योजना को। तो ये कौन सी बात हुई? अब जैसे यूपी पुलिस की भर्ती है तो क्या इस तर्क के आधार पर बंद कर दिया जाना चाहिए कि इसमें केवल तेज तरार छात्रों को नौकरी मिलती, कमजोर छात्रों को नौकरी नहीं मिलती, इसलिए ये भर्ती बंद कर दी जानी चाहिए? तो ये कोई बात नहीं हुई। तो उसी तरह से ये तर्क दमदार नहीं है, यानी कि कम महत्वपूर्ण संस्थानों में कैंपस भर्ती नहीं होती इसलिए इसको बंद कर दिया जाए, तो ये कोई बात नहीं है, तर्क मजबूत नहीं है, केवल पहला तर्क मजबूत है। आंसर है सी, केवल तर्क एक सशक्त है, मजबूत है, प्रभावी है, प्रबल है, कुछ भी लिखा रहेगा। क्या क्या भर्ती प्रक्रिया में मनोमिति परीक्षण करना अनिवार्य है? मनोमिति मतलब मनोवैज्ञानिक टेस्ट या बुद्धि परीक्षण कर सकते हैं। एक आइडिया लग जाना चाहिए कि क्या लिखना चाह रहा है।
बुद्धि परीक्षण। क्या भर्ती प्रक्रिया में बुद्धि परीक्षण करना अनिवार्य है? तो कह रहा हाँ, यानी कि अनिवार्य है, होना चाहिए। हमें इस काम के लिए ऐसे उम्मीदवारों का चयन करना है जो दबाव की स्थिति में भी स्पष्ट निर्णय ले सके, यानी कि मनोवैज्ञानिक बुद्धि परीक्षण नहीं होगा तो ये पता नहीं चल पाएगा कि जिस छात्र का हम चयन कर रहे हैं जिस भी नौकरी के लिए, वो दबाव में काम कर सकता है कि नहीं। तो जब साइकोलॉजिकल टेस्ट होगा, मनोवैज्ञानिक टेस्ट होगा, बुद्धि परीक्षण होगा, तभी पता चल पाएगा कि हमारे नौकरी के ये छात्र अनुकूल है या नहीं। जैसे आप यूपी पुलिस बन रहे हैं तो क्या दबाव में आप काम कर पाएंगे? राजनीतिक नेताओं के दबाव में, किसी ग्राम प्रधान के दबाव में, चोर लुटेरों डकैतों या भ्रष्टाचार करने वाले के दबाव में आप काम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे? तो कहने का मतलब दबाव में काम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, इसके लिए ये बुद्धि परीक्षण जरूरी है। तो ये तर्क प्रबल है। दूसरा कारण नहीं, नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? यह अधिकतर उम्मीदवारों को अलग कर देगा, अतः बेरोजगारी बनी रहेगी। फिर वही बात, जैसे क्या यूपी पुलिस की भर्ती में मैथ को या हिंदी को किसी भी एक सब्जेक्ट को समाप्त कर देना चाहिए, क्योंकि इसको बहुत कम छात्र हल कर पाते हैं और बाकी छात्रों को नौकरी नहीं मिलती है। तो ये ये भी गलत बात है कि अधिकतर उम्मीदवारों को अलग कर देगा, तो कल उस नौकरी के वो अनुकूल ही नहीं रहेंगे तो अलग हो ही जाना चाहिए। इसका मतलब अयोग्य छात्रों की नियुक्ति कर ले बिना मनोवृत्ति का मतलब उस टेंशन को झेलने, दबाव को झेलने के अनुकूल नहीं है, तभी भी भर्ती कर लिया जाएगा, तो वो कैसे काम करेंगे? बाद में दबाव में आकर आत्महत्या कर लेंगे। तो ऐसे लोगों को चयन करने से फायदा ही क्या है? तो ये वाला तर्क प्रबल नहीं, फिर से केवल पहला तर्क मजबूत है और दूसरा तर्क कमजोर, यानी केवल पहला तर्क मजबूत है। निष्कर्ष में आंसर में ये नहीं कहता है कौन सा तर्क कमजोर है, कह दिया केवल तर्क एक मजबूत है, इसका मतलब दूसरा तर्क कमजोर है। प्रश्न देखिए, वीडियो रोक दीजिए और उत्तर देने का प्रयास करिए। क्या भारत को केवल परमाणु, केवल केवल पर ध्यान दीजिए, केवल परमाणु ऊर्जा पर भरोसा करना चाहिए? तर्क रहा हां, केवल परमाणु ऊर्जा पर भरोसा करना चाहिए। क्यों? बिजली की मांग को मौजूदा संस्थान, जो इस समय संस्थान है, संसाधन है, के साथ पूरा नहीं किया जा सकता। यानी कि वर्तमान में जो संसाधन है, यानी जो कोयला से बिजली बनता है, जो पानी से बिजली बनता है, जो पवन ऊर्जा से बनता है, ये सब संसाधन जो है, या सौर ऊर्जा से जो बिजली बनता है, ये सब संसाधन पूरा नहीं कर सकते हैं। तो गलत बात है, केवल परमाणु ऊर्जा पर हम क्यों भरोसा करें? और ये बिजली की मांग को मौजूदा संसाधन पूरा नहीं किया जा सकता, ये कौन बता दिया? क्यों नहीं पूरा किया जा सकता? इतने संसाधन है, कोयले के माध्यम से, पानी के माध्यम से, पावर और जो सोलर ऊर्जा है, इन सब माध्यम से क्यों नहीं पूरा किया जा सकता? कैसे पता चल गया इनको कि पूरा नहीं किया जा सकता? पूरा बिल्कुल किया जा सकता है, यानी ये तर्क दमदार नहीं है, गलत है, पूरा किया जा सकता है, पूरा किया जा रहा है। दूसरा कह रहा नहीं, यानी कि नहीं इस पे भरोसा करना चाहिए, यानी तर्क क्या है, अगर कोई दुर्घटना होती है तो भारी नुकसान होगा। तो चूंकि परमाणु ऊर्जा नाम है इसलिए यह भय दिखाई दे रहा है कि दुर्घटना होगी तो बहुत बड़ी दुर्घटना हो जाएगी, बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। तो क्या इस डर से किसी योजना को रोक दिया जाए कि उसमें दुर्घटना होने का डर है? ट्रेन में दुर्घटना होती है तो क्या ट्रेन चलाना रोक दें? एरोप्लेन में दुर्घटना हो जाती है तो क्या एरोप्लेन में जाना छोड़ दें? रोड पे दुर्घटना हो जाती तो क्या बाइक चलाना बंद कर दें? तो दुर्घटना के डर से, क्या लाइट से डर है तो विद्युत का संचालन बंद कर दिया जाए, अंधेरे में सब लोग रहें? तो ऐसा तर्क हमेशा कमजोर रहेगा। अब दूसरा पहला वाला गलत है क्योंकि कह रहा है कि पूरा नहीं किया जा सकता, लेकिन पूरा किया जा सकता है वर्तमान संसाधनों से भी। आंसर है डी, न तो तर्क एक न तर्क दो मजबूत है, यानी कोई मजबूत नहीं है। वक्तव्य देखिए कह रहा है कि जनगणना जो है प्रक्रिया का अंतराल कम करके पांच साल में एक बार कर देना चाहिए, यानी पूछ रहा है क्या पांच साल कर देना चाहिए। वैसे आपको पता ही होगा कि दस साल में जनगणना होता है, अभी हाल ही में 2021 में कोरोना के चलते नहीं हो पाया, तो दस साल में होता है, तो कह रहा है कि क्या पांच साल में कर देना चाहिए। तो बात तो अच्छी है, पांच साल में हो जाएगा तो सरकार को लेटेस्ट अपडेट मिल जाएगा कि अब जनसंख्या कितनी है, कौन कितना है, तो उसके हिसाब से सरकार नई नई योजनाएं लाती है। जैसे आपको भी अपने घर पे अगर समोसा ले जाना है तो आपको पता रहना चाहिए कि आपके घर में कितने सदस्य हैं। या जैसे हमारे कोचिंग संस्थान में जब कोई लड़का नौकरी पाता है, मिठाई ले आने वाला रहता है, तो हमसे फोन में पूछता है इस समय सर लगभग छात्र कितने हैं। अगर वो पूछ के ना आए तो हो सकता है हमारे यहाँ सौ छात्र हैं, वो केवल पचास ही की व्यवस्था लेकर आए, तो कम पड़ जाएगा। या हमारे यहाँ पचास ही छात्र है, वो सौ की व्यवस्था लेकर आए तो उसका नुकसान होगा। तो पता रहना चाहिए कि कितने लोग हैं। तो बात तो ये सही है, पांच साल पे होना चाहिए। खैर देखा जाता है कि ये करा कि हाँ पांच साल पे होना चाहिए। यह व्यापारियों और सरकार के नीतिज्ञों को नवीनीकृत तथ्य देता है। बिल्कुल सही, लेटेस्ट डाटा जितनी जल्दी जल्दी मिलेगा उतना ही नई नई योजनाओं को अपडेट करने में आसानी होगी, व्यापारियों को भी मदद मिलेगी और सरकार को भी नीति बनाने में मदद मिलेगी, नीतिज्ञों को मदद करेगा। बिल्कुल सही है, तर्क प्रभावी है। दूसरा कारण नहीं, यानी पांच पांच साल में नहीं करना चाहिए। क्यों? लागत और व्यवहारिक कठिनाइयों के परिणाम में प्रशासन पर दबाव बढ़ेगा। तो देखिए जरूर नहीं कि हाँ वाला सही होगा तो नहीं वाला गलत होगा, दोनों एक साथ भी सही हो सकता है और यहां पर है भी। कहने में थ्योरी में तो अच्छा लग रहा है कि पांच पांच साल पे करा दीजिए, जैसे लोकसभा का चुनाव पांच साल पे होता है, हर साल करा दीजिए, क्यों पांच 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 साल पे, तीन ही साल पे करा दीजिए।
तो तीन साल पे होगा, दो साल पे होगा तो लोग अपना काम क्या करेंगे? वो हर बार आप सोचेंगे कि अब तो चुनाव ही आने वाला है, अब चुनाव की तैयारी में लग जाएंगे, काम कुछ हो ही नहीं पाए, काम शुरुआत ही करेंगे तब पता चला चुनाव आ गया, सरकार बदल गई। तो बहुत बात तो सही है, पांच साल पे करने से फायदा ही होगा, लेकिन उसको करने के लिए बहुत धन का उपयोग करना पड़ता है, जनबल लगता है, इसलिए व्यवहारिक नहीं है कि पांच पांच साल पे कर दिया जाए, बड़ा दिक्कत होता है। तो इसलिए व्यवहारिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा प्रशासन पर, प्रशासन पर दबाव बढ़ेगा क्योंकि प्रशासन के पास और भी काम होते हैं। तो व्यवहारिकता में यह गलत है, थ्योरी में तो सही लग रहा है, यानी कि दोनों ही तर्क अपने अपने जगह पर हां होते हुए ना होते हुए भी सही है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हां वाला भी बात सही है, ना वाला भी बात सही है, अपने अपने जगह पे। इसलिए तर्क एक और दो दोनों ही मजबूत है, प्रबल है। क्या भारत को, देखिए उत्तर वीडियो रोक दीजिए, उत्तर बताने का प्रयास करिए, उसके बाद वीडियो आगे बढ़ाइए। क्या भारत को प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को प्रोत्साहित करना चाहिए, यानी विदेश से कंपनियां भारत में आनी चाहिए? क्या विदेशी कंपनियों को भारत में पैसा लगाना चाहिए? यह प्रश्न पूछा जा रहा है, इसको सामान्यीकृत कर दिया करिए। कह रहा है कि हां लगाया जाना चाहिए, क्यों? क्योंकि भारत को अपने आर्थिक विकास के लिए पूंजी की जरूरत है। बिल्कुल सही है, किसी भी देश को आर्थिक विकास के लिए पूंजी की जरूरत होती है, तो बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है नहीं, निवेश नहीं करने देना चाहिए, क्यों? बहुराष्ट्रीय निगम भारतीय बाजारों पर अपनी इच्छा थोपते हैं, यानी विदेशी कंपनियां भारत तो अपनी इच्छा थोपते हैं, ये कह रहा है। तो ये तर्क सही नहीं है। कैसे इच्छा थोप देगी? भारत सरकार अपना सारा नीति नियम विदेशी कंपनियों के सामने रखता है कि इन नियमों का पालन करना है तभी निवेश करिए, तो कैसे कोई जबरदस्ती कर देगा, इच्छाएं थोप देगा? तो ये तर्क सही नहीं है, केवल पहला तर्क मजबूत है, प्रबल है। आंसर ए, केवल पहला तर्क मजबूत है। क्या रेलवे को अपने बुनियादी ढांचे में सुधार करना चाहिए? बुनियादी ढांचा का मतलब रेल बढ़ा दिया जाए, उसमें पानी की अच्छी व्यवस्था रहे, बैठने की अच्छी व्यवस्था रहे, जो सारा टूटा रहता है, हर चीज यानी ठीक ठाक से हो, तो बुनियादी ढांचा बढ़ा देना चाहिए। सही बात है, कोई भी कहेगा हाँ बढ़ा दीजिए, बहुत बढ़िया बढ़ा दीजिए। यह अधिक यात्रियों को आकर्षित करता है, सही बात है। जब ढांचा, बुनियादी ढांचा बढ़ा देंगे, जरूरत की चीजें बढ़ा देंगे, व्यवस्था अच्छी कर देंगे, तो नए आकृति अन्य अधिक से अधिक यात्रियों को और आकर्षित करेगा रेलवे, बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है कि नहीं बढ़ाना चाहिए, क्यों? यह टिकट किराए में वृद्धि करेगा, यानी ये अगला डर रहा है, ये वाला यात्री जो है सही कर रहा है कि सही है, ये वाला डर रहा है कि कहीं व्यवस्था बढ़े तो कहीं किराया ना बढ़ जाए, तो कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा किराया बढ़ भी जाएगा और व्यवस्था सुधर जाए, सुरक्षा मिल जाए, बुनियादी ढांचे में बढ़ोतरी हो जाए, थोड़ा सा किराया बढ़ भी जाएगा तो हमें दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि रेलवे का किराया फिर भी सस्ता पड़ता है। तो ये चीज गलत है कि किराया बढ़ने के डर से आप सुविधा ही मत बढ़ाइए। केवल पहला तर्क प्रबल है, दूसरा कमजोर है। आंसर है बी, केवल तर्क एक मजबूत है। क्या परिवार के पास हमारे जीवन को चलाने के लिए पर्याप्त धन है तो हमें काम पर जाना बंद कर देना चाहिए। यानी कि अगर आपके पास पैसा आ जाए, मान लीजिए कि आपके पास पांच करोड़ दस करोड़ आ जाए, तो क्या आप काम पर जाना छोड़ देंगे, पढ़ना लिखना छोड़ देंगे, काम घर में ही बैठे रहेंगे, सोए रहेंगे, टीवी देखेंगे, मोबाइल देखेंगे, कि घर से बाहर निकलेंगे, कुछ काम करेंगे, कुछ सीखेंगे? ये पूछना चाह रहा है। तर्क करा कि हाँ, बंद कर देना चाहिए चुपचाप से, बाहर जाने की क्या जरूरत, सरकार खाने पीने के अनाज दे ही रही है राशन के माध्यम से, वो मिल जाए और थोड़ा बहुत और पैसा मिल जाए, अगर कहीं से हर महीने दो चार दस हजार कोई दे दे रहा है या कहीं से जुगाड़ बन जा रहा है, तो क्या काम पे जाने की जरूरत नहीं है? तो ये कह रहा है कि हाँ, बंद कर देना चाहिए काम पे जाना, क्योंकि परिवार को खिलाने के अलावा काम करने का अन्य कोई महत्वपूर्ण उद्देश्य नहीं है। अगर यानी खाने पीने की व्यवस्था होगी, बाहर जाने की जरूरत क्या है? तो ये तर्क मजबूत नहीं है, क्योंकि खाने पीने की व्यवस्था हो जाने के बावजूद भी कुछ काम करेंगे तभी कुछ सीखेंगे, आपका मन लगा रहेगा। और भी कई कारण है काम करने के, <clears throat> समाज में आप कुछ दे पाएंगे, अपना विकास में, सरकार देश के विकास में योगदान कर पाएंगे। <clears throat> ये करा नहीं नहीं कितना पैसा मिल जाए लेकिन काम नहीं बंद करना है। फिर हमारे पास नई चीजों के बारे में अवगत होने के मौके कम हो जाते हैं, यानी कि घर में बैठे रहेंगे तो आप अनुभव नहीं ले पाएंगे। तो बिल्कुल सही है, केवल दूसरा वाला सही लग रहा है, यहां पे लग रहा है, यही कहा जा सकता है हमेशा <coughs> कि केवल दूसरा वाला सही मजबूत लग रहा है, है कि नहीं ये तो तभी पता चलेगा जब उत्तर देखेंगे। इसका अंतिम उत्तर तो वही पता जा सक-, बता सकता है जिसने प्रश्न बनाया है। परीक्षा में कभी भी ऐसा प्रश्न आए तो कभी भी आप मत करिए कि पहला सही है, केवल पहला प्रबल है, केवल दूसरा प्रबल है, दोनों प्रबल है, ऐसा नहीं कहना है। हमेशा कहना है कि लग रहा है कि पहला प्रबल है, लग रहा है कि केवल दूसरा प्रबल है, है कौन सा ये तो जिसने प्रश्न बनाया है आयोग वही बता सकता है, जो वो उत्तर दे देगा। इस पर विवाद भी लोग नहीं करेंगे कि ये गलत है कि सही है। जो आयोग उत्तर दे देगा उसको मानना पड़ेगा, उसी को सही मान के आपको व्याख्या करना पड़ेगा, यही सच्चाई है। अब यहां पर देखिए एक प्रश्न इसमें लिखा है, रेबीज संबंधी मौत, यानी कुत्तों के काटने से, जानवरों के काटने से जो रेबीज होता है, खासतौर से कुत्तों के काटने से, रेबीज संबंधी मौतों को खत्म करने के लिए क्या सभी आवारा कुत्तों को, सभी याद रखिए यहाँ पे सभी बोल रहा है, सभी आवारा कुत्तों को सुख मृत्यु देनी चाहिए। सुख मृत्यु यानी इंजेक्शन लगा के गैस के माध्यम से, ऐसी विधि से जिसमें उस, उन कुत्तों को दर्द ना हो, उन्हें मर जाए, उन्हें पता भी नहीं चले कि हम मर गए, तो ऐसी मृत्यु क्या देनी चाहिए? तो पहला कर हाँ, यानी कि उन्हें सभी कुत्तों, आवारा कुत्ते जो रोड पे घूमते हैं उनको मार देना चाहिए। जो लोग घर पे पालते हैं उनकी बात नहीं हो रही है, जो रोड पे घूमते आवारा उनकी बात हो रही है। आवारा कुत्ते विशेष रूप से भारत में लोगों के लिए बहुत बड़ा खतरा है। हर साल विश्व में रेबीज से होने वाली मौतों में छत्तीस प्रतिशत अकेली भारत में होती है, यानी सौ परसेंट लोग मरते हैं उसमें छत्तीस परसेंट भारत में ही है। कभी भी आंकड़ा कोई दे तो ज्यादा उम्मीद है कि वो तर्क प्रबल ही होता है।
यानी ये कह रहा है सभी कुत्तों को मार देना चाहिए, और कितना निरंकुश उत्तर है, कितना हृदयस्पर्शी उत्तर है कि हाँ ये निष्कर्ष सही है, यानी कि मार देना चाहिए। क्योंकि जो भी नियम कानून बनते हैं मनुष्य अपने हिसाब से, मानव जाति अपने हिसाब से बनाता है। पशु को, पक्षी को उतना ही तक इजाजत है जब तक कि वो मनुष्य की जिंदगी में हस्तक्षेप न करे, उनके लिए नुकसानदायक न हो। जो ही नुकसानदायक होते वहीं से मनुष्य अपने हिसाब से नियमों को नियंत्रित करने लगता है, क्योंकि मनुष्य ने ही सारे नियम बनाए हैं, इसलिए कुत्तों को मार दिया जा सकता है अगर वो मनुष्य जाति के लिए खतरा है। क्योंकि कुत्ते तो आएंगे नहीं कोर्ट में केस लड़ने के लिए कि हमको क्यों मारा गया। और आप क्या ये भी सोचते हैं कि क्या कुत्तों को लाया जाए और सभी कुत्तों का, एक एक कुत्तों का रेबीज का टेस्ट किया जाए और जिनको रेबीज वाला विषाणु न पाया जाए उन्हें छोड़ दिया जाए, जिनमें रेबीज, रेबीज के विषाणु उन्हें मार दिया जाए, केवल बाकी को छोड़ दिया जाए, क्योंकि उनकी क्या गलती है जिसमें विषाणु नहीं है। तो ऐसा भी नहीं हो सकता, क्योंकि जब छोड़ेंगे उन कुत्तों को तो फिर बाहर से इधर से उधर से कुत्ते फिर मिल जाएंगे, रेबीज वाले भी उसमें पहुंच जाएंगे और फिर कैसे पता करेंगे। यानी हर रोज उनका टेस्ट करना पड़ेगा, इसमें कौन सा कुत्ता कौन है, किसका टेस्ट नहीं हुआ, कौन कहाँ कुत्ता है, तो इसके लिए ज्यादा झंझट बढ़ जाएगा। उससे बढ़िया होता है कि लोग नगर पालिका उनको मार देती है। अब दूसरा कारण नहीं, नहीं मारना चाहिए, उन्हें मारा नहीं जा सकता, या लोगों पर निर्भर है कि वे खुद अपने आप को इस तरह के हमलों से बचाएं। यानी कि कुत्तों को मत मारिए, अपने आप को बचा के रखिए, बच बच के चलिए रोड पे, और काट भी दे तो एंटी रेबीज वाला जो इंजेक्शन, इंजेक्शन होता है वो लगवा लीजिए, ये कह रहा है। तो गांव में तो हम लोग जानते हैं, हर कुत्ते से परिचित होते हैं, <clears throat> ये काला वाला, ये भूरा वाला कुत्ता नहीं काटता, ये ऐसा है वैसा, सब जानते हैं हम लोग। नया कुत्ता बाहर से आ जाता है, वो भी लोग गांव के लोग जान जाते हैं कि नया कुत्ता दिख रहा है, बच के रहो, या ये वाला कुत्ता काटता है इसको मार दो, ये वाला कुत्ता सही है। लेकिन शहरों में कौन किस कुत्ते को पहचान रहा है, कहां से जा रहा है आप काम करने, पीछे से कुत्ता आके खट से काट लेगा। कई मौतें हो जाती जब किसी के घर में आसपास में कोई मौत हुई होगी कुत्ते के काटने से, तब वो आराम से कह पाए कि हाँ मार देना चाहिए। बाकी लोगों को ये थोड़ा सा सही आंसर नहीं लग सकता है, लेकिन फिर भी ये पहला वाला तर्क प्रबल है, दूसरा वाला प्रबल नहीं है, यानी केवल तर्क एक प्रबल है। देखिए केवल एक तर्क है प्रबल, कभी ए में, बी में, सी में, डी में, कभी भी कहीं भी हो सकता है कोई भी विकल्प, इसलिए खोज लीजिएगा। जरूरी कि तर्क एक मजबूत है, हमेशा ए में रहना जरूरी नहीं है, जैसा कि यहां पर है। क्या हमें उच्च माध्यमिक स्तर तक छात्रों के लिए परीक्षाएं रद्द कर देना चाहिए? यानी उच्च माध्यमिक स्तर तक परीक्षा नहीं होनी चाहिए, यानी पढ़ाई तो होगा, पढ़ाई सारा होगा लेकिन परीक्षा नहीं हो। तो तर्क करे कि हाँ, यानी रद्द कर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि परीक्षाओं के कारण कई छात्र आत्महत्या कर लेते हैं। <clears throat> तो ये आत्महत्या जो छात्र करते हैं वो उनकी गलती है कि वो दबाव को नहीं झेल पाए, या उन अभिभावकों की गलती है जो छात्रों पर इतना दबाव डाल देते हैं।
इसका मतलब ये नहीं कि उसको बंद जैसे लाइट से करंट लग जा रहा है तो इसका क्या मतलब पूरे शहर की लाइट ही आप गोल करा देंगे? तर्क गलत है, प्रबल नहीं है। दूसरा, नहीं, ये करा कि नहीं, बंद नहीं कराना चाहिए, क्योंकि शिक्षा के लिए परीक्षाएँ महत्वपूर्ण है। देखने में लग रहा है सही है, लेकिन यह भी प्रबल नहीं है, क्योंकि शिक्षा के लिए परीक्षा ज़रूरी नहीं है। कोई चीज़ अगर आप सीखना चाहते हैं तो उसको सीख लीजिए, परीक्षा दे या न दे, अगर आपने वो चीज़ सीख लिया तो सीख लिया, नहीं सीखा तो नहीं सीखा। परीक्षा देंगे तभी वो शिक्षा आपके काम आएगी, ऐसी कोई ज़रूरत नहीं। शिक्षा ज़रूरी है, हर चीज़ की शिक्षा लेना ज़रूरी है, परीक्षा हो या ना हो, शिक्षा ज़रूरी है, परीक्षा ज़रूरी नहीं है। <coughs> आंसर है डी, न तो एक न तो दो, कोई तर्क प्रबल नहीं है। <coughs> क्या भारत में कॉलेजों के हर छात्र को अपनी डिग्री प्राप्त करने के लिए अनिवार्य अनिवार्य सैन्य प्रशिक्षण, कुछ कुछ देशों में अनिवार्य सैन्य प्रशिक्षण होता है, यानी सभी नागरिकों को कुछ समय के लिए सैन्य प्रशिक्षण दिया जाता है। तो जहाँ पे कम जनसंख्या है वहाँ पे ये ज्यादातर कारगर होता है, सभी नागरिकों को सैन्य सैन्य सैनिक बना दिया जाता है कुछ समय के लिए। तो तर्क एक कह रहा है कि हाँ, और देखिए ये भारत की लेकिन बात हो रही है, हाँ यह रक्षा सेना में मनुष्य बल को बढ़ाने के तरीकों में से एक है, यानी मनुष्य बल को बढ़ाने के तरीकों में से एक है, यानी रक्षा सेना में मनुष्य बढ़ जाएँगे, यानी कि रक्षा सेना में लोग बढ़ जाएँगे, ज्यादा लोग हो जाएँगे। कह रहा कि एक उपाय में से एक है, तो ये उपाय सही नहीं है, प्रबल नहीं है, क्योंकि रक्षा सेना में अगर आपको बल बढ़ाना है यानी ज्यादा संख्या बढ़ानी है तो आप जो परीक्षा ले रहे हो परीक्षा बंद कर दीजिए, बस कह दीजिए कि जो फार्म भरेगा सब सेना में आ जाएगा। तो ऐसा करने से केवल जो सेना में जाना चाहते हैं उसी से आपकी भारत में पूरी सीट भर जाएगी, उससे ज्यादा ही लोग हो जाएँगे। देखते हैं परीक्षा ले कितने परसेंट लोगों को, अस्सी परसेंट लोगों को तो छाट ही दिया जाता है, नब्बे परसेंट लोगों को तो छाटेंगे नहीं तो भी भर जाएँगे, और उसमें वही लोग जाएँगे जो सेना में जाना चाह रहे हैं। लेकिन सबके लिए जो <coughs> ये अनिवार्य कर देंगे तो जो सेना में नहीं जाना चाह रहा है, जो डॉक्टर बनना चाह रहा है, इंजीनियर बनना चाह रहा है, वकील बनना चाह रहा है, उसके लिए कुछ समय बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि उसको जाना है नहीं। दूसरा करा नहीं, यह व्यक्ति के अपना स्वयं का क्षेत्र चुनने के अधिकार के खिलाफ है, तो ये सही है, क्योंकि वो बनना चाह रहा है टीचर, आपने उसे सेना के प्रशिक्षण दे दिया दो साल तक, तो उसका दो साल का समय बर्बाद हो गया। और वैसे भी ये जरूरी तब होता जब देश में जनसंख्या कम होती, कोई सेना में जाना नहीं चाहता। अभी तो बहुत लोग सेना में जाना चाहते हैं, बस उन्हीं को बुला लीजिए तो आपकी पूरी सीट भर जाएगी। तो यहां पर हमारा आंसर हो गया विकल्प डी, केवल तर्क दो मजबूत है, यानी केवल दूसरा वाला मजबूत है।
तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और किसी भी प्रश्न में कंफ्यूजन होगा तो आपके हिसाब से उस प्रश्न का उत्तर क्या होगा व्याख्या सहित जरूर लिखिएगा। धन्यवाद दोस्तों।